Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे home science से बनने वाले लगभग 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप BA 2nd semester में हैं तो आपको home science के अंतर्गत वस्त्र परिधान और परिवार संसाधन प्रबंधन का परिचय आपको समझना होता है, यानी वस्त्र विज्ञान और परिधान का परिचय, जिसमें आप परिवार संसाधन प्रबंध भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा। अब इसका सिलेबस ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया हुआ है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो देख लीजिएगा उसको जा करके, ठीक है। home science में आपको यही पढ़ना है। तो उसी से बनने वाले लगभग 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव प्रश्नों पर चर्चा करूंगा मैं, जो कि आपकी परीक्षा में आपकी बार आने वाले हैं, ठीक है। ऐसे हर एक सब्जेक्ट का model paper आपके समक्ष आ रहा है, आप लोग देख रहे होंगे। तो जल्द ही आपको और भी सब्जेक्ट के model paper आपको मिलते रहेंगे। लिखित और ऑब्जेक्टिव दोनों model paper मैं देने का प्रयास करूंगा। और 2023 वाले जो model paper हैं और लिखित model paper हैं उनको आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पहला प्रश्न है, होगेट ऊन प्राप्त होता है जब भेड़ कितने वर्ष का हो या कितने महीने का हो जाता है? तो होगेट ऊन जब प्राप्त करते हैं जब भेड़ जो है 12 महीने या 14 महीने का हो जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। अगला प्रश्न है, सोडियम हाइपोक्लोराइट प्रयुक्त होता है किसमें? कपड़ा कड़ा करने के लिए वस्त्रों को, या धुलाई में, या साबुन में, या विरंजन में। तो सोडियम हाइपोक्लोराइड का प्रयोग जो होता है वो ब्लीचिंग या विरंजन जिसको बोलते हैं हिंदी में, उसमें होता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपसे बन सकता है, रेशम के कीड़े की अवधि या जीवन अवधि कितनी होती है? तो रेशम के रेशम का जो कीड़ा होता है उसकी जो जीवन अवधि होती है लगभग 2 महीने के आसपास होती है, ठीक है। 40-45 दिन कहीं कहीं पर, और कहीं कहीं पर आपको 50 या 55 दिन तक होती है रेशम के कीड़ों की जीवन अवधि। Option number B correct answer होगा। कृत्रिम रेशम कहते हैं, कृत्रिम रेशम या सिंथेटिक रेशम जो है वो रियान को कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बढ़िया प्रश्न परीक्षा में कई बार आया है। अगला प्रश्न, जादुई रेशा होता है। जादुई रेशा खास करके जो कृत्रिम रेशे होते हैं उन्हीं को जादुई रेशा कहा जाता है। अब इनमें लिनन, जूट और ऊन ये प्राकृतिक रेशों में आते हैं। जादुई रेशों की अगर बात करें तो इसमें नायलॉन जो है जादुई रेशा है, कृत्रिम रेशा। Option number D correct answer होगा। अगला प्रश्न, ऊन की प्रोटीन में मतलब पाया जाता है। वैसे तो ऊन की जो प्रोटीन होती है वो केराटिन होती है। ऊन में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? केराटिन नाम की प्रोटीन पाई जाती है। तो ऊन की प्रोटीन में क्या पाया जाता है? सल्फर पाया जाता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा डी ऑप्शन, ठीक है। आगे देखिएगा, नायलॉन का विशिष्ट गुरुत्व है। नायलॉन का जो विशिष्ट गुरुत्व है 1.14 है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ये प्रश्न कई बार आया परीक्षा में, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, क्यूप्रामोनियम प्रक्रिया की शुरुआत हुई। क्यूप्रामोनियम प्रक्रिया की शुरुआत कब हुई? अठारह सौ सत्तानबे में ईस्वी में हुई, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। बढ़िया प्रश्न परीक्षा में आ सकता है।
आगे देखेंगे अगला प्रश्न, ऊन का संश्लेषित अनुकल्प क्या है इनमें से बताएं। ऊन का संश्लेषित अनुकल्प रेशम, नायलॉन, कपास या टेलिन। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। ऊन का संश्लेषित अनुकल्प जो है इनमें से वो टेलिन है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। आगे देखिएगा अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। निम्न में से किस कपड़े पर प्रेस की आवश्यकता नहीं पड़ती? बताएं किस कपड़े पर प्रेस की आवश्यकता नहीं पड़ती भैया? तो हौजरी वस्त्रों पर प्रेस की आवश्यकता नहीं पड़ती। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, गले को दोनों ओर से खुली सलाइयों पर बनाते हैं और एक ही धागा चारों ओर घुमाता घुमाता मतलब घुमाया जाता है, इसे क्या कहते हैं? ये इसको बोलते हैं जो है इसको क्या बोलेंगे? इसको सर्कुलर निटिंग और गोल निटिंग दोनों बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी आ और बा दोनों। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, बुनाई के बाद वस्त्र का संतुलन बनता है या बनाता है अधिक ताना धागे, अधिक बाना धागा या समान ताना और समान बाना। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अच्छा, रेशम का जन्म किस देश में हुआ है? चाइना में हुआ है। रेशम के कीड़े की आयु जो होती है वो लगभग दो महीने की होती है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। ओके, प्लास्टिक फाइबर, नायलॉन जो है प्लास्टिक फाइबर होता है और नायलॉन जो है ताप का बुरा संवाहक होता है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। ओके, अच्छा, लिनन का जो रेशा है कहाँ से प्राप्त होता है? तो फ्लेक्स के तने से प्राप्त होता है। फ्लेक्स एक पौधा होता है, उसी के तने से मिलता है। ठीक है, देखिए बुनाई के बाद वस्त्र का संतुलन बनाता है समान ताना और बाना धागा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, टेफ्टा कपड़ा बनता है। टेफ्टा कपड़ा जो है ये किस प्रकार की बुनाई से बनता है? तो सादी बुनाई से टेफ्टा कपड़ा बनता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। आगे देखिएगा, रेशम धागा प्रयुक्त होता है साटिल कपड़ा में, तौलिया में या फिर गैबरडली में या ऊनी कपड़ा में। फटाफट से आप बताएंगे। रेशम धागा प्रयुक्त होता है, रेशम धागा प्रयुक्त होता है कहाँ पर? साटिल कपड़ा में। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। अगला प्रश्न, गौज बुनाई से कौन सा कपड़ा बनता है? बताएं। गौज बुनाई से कौन सा कपड़ा बनता है? तो गौज बुनाई से, गौज बुनाई जो है एक प्रकार से मच्छरदानी जो बनता ही है वो गौज बुनाई से ही बनती है। Option number D correct answer होगा। बाने का धागा लपेटा जाता है कपड़ा बेलन पर या हार्नेस पर, शटल पर या छड़ पर? बताएं। तो बाने का जो धागा होता है शटल पर लपेटा जाता है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, नीटिंग विधि का प्रयोग किसके बाने में होता है? होजरी, नंदा, बैग या रिबन? बताएं। नीटिंग विधि का प्रयोग किसके बनाने में होता है? नीटिंग विधि जो होती है बुनाई की एक विधि है, तो नीटिंग विधि का प्रयोग होजरी कपड़े बनाने में होती है। Option number A correct answer होगा। वस्त्र निर्माण की सबसे छोटी या मूलभूत इकाई कौन सी है? धागा, कपड़ा, रंगाई या रेशा या तंतु। ठीक है, तो वस्त्र निर्माण की सबसे छोटी इकाई या मूलभूत इकाई जो होती है वो रेशा या तंतु होती है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न आप देखिएगा, मानव की द्वितीय मूल आवश्यकता कौन सी है? तो प्रथम मूल आवश्यकता कौन सी है? रोटी। दूसरा कौन सा है? कपड़ा। और तीसरा मकान। तो यहाँ पर रोटी तो है नहीं, भोजन यह पहला है, वस्त्र आपका दूसरा है और मकान तीसरा है। सौंदर्य प्रसाधन बाद के हैं, ठीक है। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, यानी वस्त्र जो है ये द्वितीय मूलभूत आवश्यकता है मनुष्य की। ये कई बार प्रश्न परीक्षा में आया है। अगला प्रश्न textile fibres and their use, ये किसकी पुस्तक है? बड़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। इस पुस्तक को लिखा है कैथरीन ने। Option number C correct answer हो जाएगा। आगे देखिएगा, सूत यानी कपास है इनमें से, प्रोटीन तंतु है, सेलुलोज तंतु है, आपात तंतु, आतप तंतु या फिर ताप सुनम्य तंतु। तो यानी कपास जो है, सूत जो होता है ये सेलुलोज तंतु होता है, ठीक है, cellulose. Option number B correct answer होगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। प्राकृतिक लंबा रेशा है इनमें से, प्राकृतिक लंबा रेशा है, फटाफट से आप बताएंगे। प्राकृतिक लंबा रेशा है रेशम, कपास, ऊन या रेयान। फटाफट से आप बताइएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बताइएगा करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। प्राकृतिक लंबा रेशा है इनमें से, रेशम प्राकृतिक लंबा रेशा है, बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। कार्ड धागा है, एक रेशीय, द्विरेशीय, बहुरेशीय या मिश्रित। तो कार्ड धागा जो होता है ये बहुरेशीय होता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिए, अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा फैंसी धागा नहीं है? देखिए ग्रेंडल धागा, स्लब धागा, लूप धागा, ये सब आपके फैंसी धागों की श्रेणी में आते हैं, ठीक है, स्लब, लूप और ग्रेंडल। जबकि साधारण धागा ये फैंसी धागा नहीं है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न, ट्विल बुनाई वाले वस्त्र में धारियां दिखाई देती हैं, गोल, तिरछी या घुमावदार या सीधी। तो ट्विल बुनाई जो होती है इसमें विकर्ण की भांति, विकर्ण मतलब इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, यानी कि तिरछी रेखाएं होती है, तिरछी तिरछी टाइप की, ठीक है। विकर्ण, विकर्ण समझते हैं क्या होता है? जैसे एक आयत है, ये मान लेते हैं, आयत में विकर्ण क्या होता है? विकर्ण का मतलब होता है ये रेखा ये वाली यहाँ, यानी कि एक कोना दूसरे कोने मिल जाए, यही विकर्ण होता है, ये विकर्ण होता है, ठीक है। तो इस तरीके से यानी तिरछी ट्विल बुनाई वाले वस्त्र जो होते हैं ये तिरछी धारियां इसमें दिखाई पड़ती हैं। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, हाथ से कताई करने के बाद मानव ने किस यंत्र से कताई करना प्रारंभ किया था? तो तकली, ठीक है, हाथ से कताई करने के बाद में मनुष्य ने जो है तकली नामक यंत्र का प्रयोग करना शुरू कर दिया था वस्त्र के कताई के लिए, ठीक है, इसका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बहुत बढ़िया प्रश्न है। आगे देखिएगा, प्रश्न अगला है, साधारण धागा अपनी संपूर्ण लंबाई में एक समान क्या रखता है? व्यास, निश्चितता अंतराल में गांठें या एक समान दूरी में लूप या उपयुक्त तो सभी। तो साधारण धागा जो होता है अपनी संपूर्ण इकाई में एक समान व्यास रखता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न, किसी धागे में एक गहरे धागे जितनी संख्या में मिले होते हैं उस संख्या को क्या कहा जाता है? तो किसी धागे में एक गहरे धागे जितनी संख्या में मिले होते हैं उस संख्या को हम लोग प्लाई बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, स्वनिर्मित रेशम नहीं है इनमें से। कता हुआ रेशम जो है स्वनिर्मित रेशम नहीं होता है। बाकी मूंगा रेशम, अरंडी रेशम और हस्त रेशम ये सब स्वनिर्मित रेशम है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन एराडिक रेशम का भाग नहीं है? एराडिक रेशम के भाग में अगर बात की जाए तो देखिए नोमेक्स, क्वेलर ये सब होते हैं, आश्रय नहीं है, सी ऑप्शन इसका। बिलाई की प्रक्रिया में किसको हटाते हैं? बिलाई की प्रक्रिया में बीज को हटाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखें, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रिंटिंग में मोम का प्रयोग किया जाता है ब्लॉक छपाई में, स्क्रीन छपाई में, मशीन छपाई में या बाटिक छपाई में? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। अच्छा बताए, वस्त्र की उल्टी और बुनाई क्या कहलाती है? वस्त्र की उल्टी ओर की बुनाई जो होती है वो साटीन बुनाई कहलाती है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, प्रश्न अगला क्या आ चुका है आपकी परीक्षा के लिए, <coughs> इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, थोड़ी सी तबीयत खराब है। तो प्रिंटिंग में मोम का प्रयोग जो किया जाता है वो बाटिक छपाई में किया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा, बाटिक छपाई का जन्म किस देश में हुआ? बाटिक छपाई का जो जन्म हुआ है ये इंडोनेशिया देश में हुआ। इंडोनेशिया में एक द्वीप पड़ता जावा द्वीप, उसी जावा द्वीप पर सर्वप्रथम बाटिक छपाई का जन्म हुआ। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा, कई बार प्रश्न परीक्षा में आया हुआ है। अगला प्रश्न, बंधनी क्या है? टाई एवं डाई या बाटिक या क्रॉस छपाई या स्प्रे? तो बंधनी जो होती है इसको टाई एंड डाई बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, सेनफोराइजिंग प्रतीक है। सेनफोराइजिंग जानते हैं किसका प्रतीक है? सेनफोराइजिंग एक जो है मुहर होती है। ये मुहर जिन कपड़ों पर लगी होती है वो कपड़ा वस्त्र जो वो, वो जो कपड़ा होता है जिन पर सेनफोराइजिंग का मुहर लगा है, इसका मतलब वह कपड़ा धुलने के बाद में सिकुड़ेगा बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, यानी वस्त्र धुलने के बाद सिकुड़ेगा नहीं, ये सेनफोराइजिंग इसी का प्रतीक है, इसी की मुहर है, ठीक है, सी ऑप्शन। आगे देखिएगा अगला प्रश्न, द्वितीयक रंग कौन कौन से हैं? द्वितीय रंग बैंगनी, हरा और नारंगी, ये, ये द्वितीयक रंग में आते हैं। बैंगनी, हरा और नारंगी द्वितीयक रंग है, द्वितीयक रंग तीन होते हैं, बी ऑप्शन। अगला प्रश्न, राजस्थान की बंधनी छपाई किस छपाई का उदाहरण है? राजस्थान की बंधनी किस छपाई का उदाहरण है भैया? तो ये टाई एंड डाई छपाई का उदाहरण है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बंधनी कला का संबंध किस एरिया से है? राजस्थान से है, बिल्कुल इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिलाई मशीन का भाग है, देखिए निडल प्लेट, प्रेशर फुट और फीड डॉग, ये सब सिलाई मशीन के ही भाग है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। बढ़िया प्रश्न परीक्षा में आया हुआ है। अगला प्रश्न, वस्त्रों के चयन में व्यक्ति में किस तत्व का होना आवश्यक है? सहयोग का, पूंजी का, लयात्मकता का, विवेकशीलता का। तो वस्त्रों के चयन में सबसे ज्यादा जरूरी होती विवेकशीलता, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा वस्त्र निर्माण का सिद्धांत है इनमें से? वस्त्रों को सही करना, ड्राफ्टिंग करना, पेपर पैटर्न बनाना, ये तीनों जो है ये वस्त्र निर्माण के सिद्धांत में शामिल है। ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, उपरोक्त तो सभी। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आ चुका है। नियंत्रण के चरण हैं क्रियान्वयन, जांच करना या समायोजन करना, या फिर ये सभी। फटाफट से आप बताएंगे। नियंत्रण के चरण इनमें से कौन कौन से हैं? नियंत्रण के चरण होते हैं जांच करना, क्रियान्वयन करना, समायोजन करना, ये सब नियंत्रण के चरणों में ही शामिल हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा देंगे, उपरोक्त सभी। योजना होनी चाहिए कैसी? परिवर्तनशील, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन। योजना परिवर्तनशील होनी चाहिए, ए ऑप्शन, ताकि कभी कोई दिक्कत हो योजना में, योजना को बदलना हो तो तुरंत बदल लगे, उसमें कोई दिक्कत ना हो। अगला प्रश्न, प्रबंध प्रक्रिया में इनमें से कौन सा एक मूल्यांकन का प्रकार नहीं है? प्रबंध प्रक्रिया में इनमें से कौन सा एक मूल्यांकन का प्रकार नहीं है? व्यापक मूल्यांकन, आत्म मूल्यांकन या विस्तृत मूल्यांकन, बताइए। तो इसमें व्यापक मूल्यांकन जो है ये प्रबंध प्रक्रिया में इनमें से कौन सा मूल्यांकन का प्रकार नहीं है? व्यापक मूल्यांकन का प्रकार नहीं है। आत्म मूल्यांकन, विस्तृत मूल्यांकन, ये सब होता है। अगला प्रश्न, नियंत्रण के चरण है। नियंत्रण के चरण में शामिल है आपका क्रियान्वयन करना, जांच करना और समायोजन करना। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। आगे देखेंगे, व्यवस्थापन प्रक्रिया का तीसरा चरण कौन सा है? मूल्यांकन। व्यवस्थापन की प्रक्रिया का जो तीसरा चरण है वो कौन सा है? मूल्यांकन। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। यदि प्राप्त संतोष चाहे गए संतोष से अधिक होता है तो वो क्या कहलाता है? धनात्मक, ऋणात्मक या परिणामात्मक। यानी जब जितना आप चाहो उतना मिल जाए तो परिमाणात्मक होगा, अगर उससे कम मिले तो ऋणात्मक होगा, अगर उससे अधिक मिल जाए जितना आप चाह रहे हो तो धनात्मक होगा। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा, मूल्यांकन के प्रकार हैं। सरसरी तौर पर मूल्यांकन भी होता है कि एक नज़र देख लिया हो गया, और सविस्तार मूल्यांकन भी होता है। ठीक है, यानी कि ये दोनों प्रकार के मूल्यांकन आपके होते हैं मूल्यांकन के प्रकारों में, आ और बा दोनों। ठीक है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, आ, किस मूल्यांकन में बिना अधिक विश्लेषण के यह देखा देख लिया जाता है कि कार्य सही हुआ है अथवा नहीं, बताएं। किस मूल्यांकन में बिना अधिक विश्लेषण के यह देख लिया जाता है कि कार्य सही से हुआ है कि नहीं? तो सरसरी तौर पर जब मूल्यांकन होता है तो बस यही देखा जाता है कि जो है बिना अधिक विश्लेषण वगैरह नहीं करता, एनालिसिस नहीं करते हैं लोग। ये मूल्यांकनकर्ता जो होते हैं वो एनालिसिस नहीं करते, वैसे ही देख करके कह देते कि भाई कार्य ठीक हुआ कि नहीं, एक बार देख लेते हैं, चेक कर लेते थोड़ा सा सरसरी नज़र पर। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। किस मूल्यांकन में यह देखा जाता है कि क्या कार्य में और अधिक कुछ संभव है, किस प्रकार के मूल्यांकन में? तो सविस्तार मूल्यांकन में यह भी देखना पड़ता है कि भाई अभी तक जो इसमें मैंने किया है उसमें क्या कमियां रह गई हैं और कौन सी कमियां जो रह गई हैं उनको कैसे भरा जाए, उन कमियों को कैसे पूरा किया जाए, इस बात का भी ध्यान रखा जाता है। ठीक है, सविस्तार मूल्यांकन बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखिएगा। प्रश्न नियंत्रण एक ऐसे यंत्र के समान है जो कि योजना को इच्छित परिणामों तक पहुंचाने के हेतु दिशा प्रदान करती है। किसका कथन है? फटाफट से आप बताएंगे। नियंत्रण एक ऐसे यंत्र के समान है जो कि योजना को इच्छित परिणामों तक पहुंचाने हेतु दिशा प्रदान करती है। यह कथन किसका है? यह कथन है किसका? निकिल और डार्सी का। बिल्कुल सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। परीक्षा में प्रश्न पूछा गया था पिछली बार। अगला प्रश्न, साधनों के उपयोग के क्या उद्देश्य होते हैं? साधनों के उपयोग के अध्यक्ष मतलब कि क्या उद्देश्य होते हैं? लक्ष्य की प्राप्ति, मितव्ययिता यानी कम खर्चा, संतुष्टि की इच्छा ताकि संतुष्ट हो जाए। बिल्कुल डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, ये सभी। किस साधन की गुणात्मक सीमाएं हैं? वस्तु, धन या समय? तो भाई इन सभी साधनों की गुणात्मक सीमाएं होती हैं, डी ऑप्शन इन सभी की। अगला प्रश्न, व्यक्तिगत साधन नहीं है इनमें से। देखिए धन व्यक्तिगत साधन नहीं है, बाकी समय, शक्ति ये सब व्यक्तिगत साधनों में आते हैं। अगला प्रश्न, व्यवस्था की प्रक्रिया का प्रथम चरण कौन सा है? व्यवस्था की प्रक्रिया का जो प्रथम चरण है वो होता है प्लानिंग करना यानी योजना बनाना। Option number A correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसके उचित व्यवस्थापन के द्वारा अन्य साधनों का भी विकास किया जा सकता है? समय, तकनीकी प्रवीणता या कौशल, बताएं। तो समय व्यवस्थापन के द्वारा अन्य साधनों का भी विकास किया जा सकता है, समय, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से किस साधन को बचा करके भी रखा जा सकता है? तो धन और शक्ति दोनों को बचा करके भी रखा जा सकता है। ऑप्शन नंबर इसका द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन समय को आप नहीं बचा पाएंगे। आप धन को बचा लेंगे, आप शक्ति को बचा लेंगे, अपनी क्षमता को, लेकिन आप समय को नहीं बचा पाएंगे। समय तो अपने हिसाब से चलता रहेगा। तो इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों सही होंगे। ठीक है, आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, संयुक्त परिवार के विघटन का कारण क्या है? संयुक्त परिवार के विघटन का कारण क्या है? औद्योगिकरण बिल्कुल ठीक है, सहनशीलता और शिक्षा के स्तर में जो है मतलब सॉरी असहनशीलता है, असहनशीलता, सहनशीलता होगी तो संयुक्त परिवार का विघटन नहीं होगा, संयुक्त परिवार और आगे अच्छा बढ़ेगा। जब असहनशीलता हो जाएगी परिवार में, औद्योगिकरण का बढ़ावा मिलेगा, शिक्षा के स्तर में वृद्धि होगी, तो लोग संयुक्त परिवार विघटित होगा। ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त तो सभी। अगला प्रश्न, गृह निर्माण है, अल्पकालिक लक्ष्य नहीं है ये, मध्यवर्ती लक्ष्य भी नहीं, दीर्घकालिक लक्ष्य है। गृह निर्माण, घर बनवाना एक प्रकार से लंबे समय के लिए होता है, पूरा जीवन काल निपट जाता है, दीर्घकालीन लक्ष्य है, बी ऑप्शन। अगला प्रश्न, किसने संसाधनों को मानवीय और अमानवीय में वर्गीकृत किया इनमें से? देखिए इनमें से निकिल डार्सी और ग्रास और कंडल, इन सभी लोगों ने मानवीय और अमानवीय संसाधनों में वर्गीकृत करा है। ठीक है, संसाधनों को, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, आ और बा दोनों। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। एक औसत गृहिणी द्वारा औसत स्थिति में एक घंटे में किए जाने वाले गृह कार्यों की मात्रा क्या कहलाती है? गृह कार्य की मात्रा, समय व्यवस्थापन, समय प्रबंधन या कार्य इकाई। तो एक औसत गृहिणी के द्वारा औसत स्थिति में एक घंटे में तय किए गए, किए जाने वाले गृह कार्यों की जो मात्रा होती है वो क्या कहलाती है? कार्य इकाई कहलाती है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। कार्यचक्र इनसे संबंधित है। कार्यचक्र जो है ये समय और कार्य से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, विश्राम काल कुल कार्य के समय का कितने प्रतिशत होना चाहिए? लगभग 25 प्रतिशत होना चाहिए, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न, गैंट चार्ट मूल्यांकन करता है। गैंट चार्ट मूल्यांकन किसका करता है? समय आयोजन का मूल्यांकन करता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला प्रश्न, मंडल के परिवर्तन के वर्ग निम्न में निम्न में से संबंधित है, बताएँ। मंडल के परिवर्तन के वर्ग निम्न में से संबंधित है, किससे? समय व्यवस्थापन से संबंधित है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, अप्रत्याशित आपात स्थिति से निपटने के लिए समय योजना होनी चाहिए, कैसी? साधारण, परिवर्तनशील या अपरिवर्तनशील? तो अप्रत्याशित आपात स्थिति से निपटने के लिए समय योजना परिवर्तनशील होनी चाहिए। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, परिवार में कुशल अर्थव्यवस्था का महत्वपूर्ण लक्षण क्या है? परिवार में कुशल अर्थव्यवस्था का महत्वपूर्ण लक्षण है परिवार के सदस्यों का विवेकपूर्ण व्यय किया जाए। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न, जो आय किसी परिवार को मुद्रा के रूप में एक निश्चित समय में प्राप्त होती है वह आय कौन सी आय कहलाती है? उसी आय को मौद्रिक आय कहते हैं। ठीक है, जो मुद्रा के रूप में एक निश्चित समय में प्राप्त होती है, ए ऑप्शन। वास्तविक आय के मुख्य स्रोत हैं, वास्तविक आय के दो मुख्य स्रोत हैं, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा इसका। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। कूड़े के निस्तारण की जीव विज्ञान विधि किस पर आधारित है? फफूंदी, वायरस, बैक्टीरिया या यीस्ट? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। बताइएगा भाई, सभी लोग बताने का प्रयास करेंगे। कूड़े के निस्तारण की जीव विज्ञान विधि किस पर आधारित है? बैक्टीरिया। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, मक्खियों से बचने के लिए निम्न में से किसका छिड़काव करना चाहिए? तो मक्खियों से बचने के लिए जो है नेप्थलीन का छिड़काव करना चाहिए, इसका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, पानी के शुद्धिकरण के कितने तरीके हैं? पानी के शुद्धिकरण के कई तरीके होते हैं, लेकिन बेसिकली दो तरीके होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, चावल को सुरक्षित रखने के लिए प्रयोग किया जाता है किसका? चावल को सुरक्षित रखने के लिए हल्दी और तेल का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न, तांबे की वस्तुओं को साफ करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तांबे की वस्तुओं को साफ करने के लिए नींबू के रस का प्रयोग आप कर सकते हैं, बढ़िया तरीके से साफ होता है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर, नींबू, नमक, ठीक है, इन सभी का, वैसे नींबू ज़्यादा बेटर है। अगला प्रश्न है, कौन सा गृह सज्जा सिद्धांत नहीं इनमें से? देखिए सौंदर्य, कार्यात्मकता और अभिव्यंजकता, ये तीनों जो हैं गृह सज्जा के सिद्धांत है। गृह सज्जा मतलब गृह को सजाने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, अनुरूपता नहीं है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से गृह सज्जा के सिद्धांत बताइए। सौंदर्य, अभिव्यंजकता और कार्यात्मकता, ये तीनों गृह सज्जा के सिद्धांत में शामिल हैं। डी ऑप्शन उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न आप देखिएगा और लास्ट प्रश्न इस वीडियो का ये है कि गृह सज्जा में विविधता का अर्थ क्या है। गृह सज्जा में विविधता का अर्थ होता है समय समय पर परिवर्तनों को सज्जा में सम्मिलित करना, ताकि जो है सज्जा एक जैसी हमेशा ना लगे, ठीक है। और सज्जा जब हमेशा परिवर्तित होती रहेगी तो रुचि भी बढ़ेगी, आकर्षण भी बढ़ेगा, ठीक है, अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से ये आप इन सभी प्रश्नों को जान चुके हैं। तो गृहविज्ञान से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज के वीडियो के माध्यम से मैंने चर्चा करा, तीव्र गति से मैंने बताया। अब इस वीडियो को आप दो तीन बार चार बार देख लीजिएगा, बाकी और model paper भी गृहविज्ञान के आपके समक्ष आएंगे, उसको लेकर के आप तैयार रहिएगा, ठीक है। जल्द ही आपको गृहविज्ञान के और model paper मैं दूंगा, लिखित model paper, objective model paper दोनों आपके समक्ष आते रहेंगे, ध्यान रखिएगा। और वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय, राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी, इन सभी के जो है डेट शीट जारी हो रहे हैं लगातार। हालांकि सिद्धार्थ का भी नहीं आया है, वीर बहादुर का आ चुका है, और चौधरी चरण सिंह मेरठ का भी शायद आ चुका है, ठीक है। और इसके अलावा राजा महेंद्र प्रताप का आ चुका है। तो इन सभी की परीक्षाएं अप्रैल से शुरू होने वाली है, पंद्रह अप्रैल के आसपास से परीक्षाएं लगभग अधिकतर विश्वविद्यालय करवाएंगे। तो अभी से आप लोग तैयारी प्रारंभ कर दीजिएगा, ठीक है। और अगर अभी से तैयारी नहीं शुरू करेंगे तो फिर बाद में क्या होगा कि जब एग्जाम आएगा तो आप लोग परेशान हो जाएंगे। तो मैं चाह रहा हूँ कि इसीलिए मैं लगातार model paper इसलिए दे रहा हूँ अभी से, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो और आप आस-, आसानी से हर चीज़ को समझ पाएँ, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।